Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ matar tamatar ki sabzi. अभी मटर का सीज़न है, अब बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में और आसानी से मटर मिल भी जाती है। स्वादिष्ट और जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पाँच मीडियम साइज़ का टमाटर रखें बारीक काट के, 200 ग्राम मटर है, दो मीडियम साइज़ का प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च और धनिया पत्ता। चूल्हे पर रखे हैं पैन, दो टेबल स्पून तेल डाल के हाफ टी स्पून जीरा, दो तेज़पत्ता, धनिया रखे हैं गोटा, हाफ टी स्पून सौंफ है और सबको लो फ्लेम पे हम पकने देंगे। यहाँ पर फ्लेम को लो रखें और दो से तीन हरी मिर्च, सबको अच्छे से पकने देंगे। इसमें से खुशबू आने लगे तब इसमें हम प्याज डालेंगे। और प्याज को भी फ्राई होने देंगे। उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और हाफ टी स्पून हींग डाल के इसको प्याज को फ्राई करेंगे। अब इसमें हम मटर डालेंगे। मटर को ज़्यादा भुनना नहीं है, एक मिनट हम इसी तरह से चलाते हुए भूनेंगे। अब इसमें सूखे मसाले में हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी चला करके कुछ सेकेंड भूनेंगे, ढक देंगे लो फ्लेम पे। अब इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट जो हम रखे हैं ग्रेट करके, वो डाल के इसको भी एक मिनट भूनेंगे ढक करके लो फ्लेम पे ढक देंगे यहाँ पे, जिससे इसका कच्चापन चला जाए। अब इसमें हम जो टमाटर काट के रखे हैं, टमाटर की मात्रा यहाँ पे ज़्यादा है, टमाटर डाल के इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून गुड़, जो थोड़ा खट्टा टमाटर होता है, थोड़ा बैलेंस हो जाए। अब इसमें हम चला करके 10 से 15 सेकेंड भूनेंगे। उसके बाद इसमें हम हाफ कप पानी डालेंगे। अब पानी डाल के तीन चार मिनट के लिए ढक देंगे। तो तीन चार मिनट हो गया है, टमाटर अच्छे से गल गया है। फिर से इसको हम ढक देंगे और छलनी से चलाते हुए इसको हम मिलाएंगे। और चूल्हा ऑफ करने के बाद धनिया पत्ता डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें दो से तीन टेबल स्पून घी डाल दें और डाल करके ढक दें। तो सब्ज़ी ठंडी हो गई है, मैं इसे एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। तो इस सब्ज़ी को आप रोटी पराठे के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं, सबके साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, matar tamatar की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।